नमः संस्कृताय मित्रों, मैं doctor Tanvi Singh Eternal Edusens classes for Sanskrit में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मिशन Sanskrit TGT में आज हम पांचवी क्लास की तरफ बढ़ रहे हैं। अब तक हमने बहुत सारे महाकवियों का परिचय अपने चैनल के माध्यम से दे दिया है। आज आप सभी के समक्ष मैं bhavbhuti का परिचय लेकर उपस्थित हुई हूँ। पिछली वीडियोस को आप ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि हम एक एक क्लास वाइज चल रहे हैं। तो सबसे पहले आप सभी से विनम्र निवेदन है कि सबसे पहले आप पाठ्यक्रम को देखिए, उसके बाद जैसे जैसे एक एक क्लास चली है उसको देखिए, अगर आप एक क्रम में तैयारी कर रहे हैं। बाकी कुछ लोगों को क्या है कि कुछ भी अपलोड कर दिया या कहीं से भी आप कुछ भी देखते हैं, लेकिन अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी कर रहे हैं तो आप एक सीक्वेंस में चलिए और एक टाइम के बाद आप पाएंगे कि आपने अपनी तैयारी को एक बहुत ही अच्छी दिशा दे दी है। धीरे धीरे आप अपने पाठ्यक्रम को पूरा कवर कर लेंगे। तो पिछली चार क्लासेस को भी ज़रूर देख लीजिएगा। आज हम पांचवी क्लास में bhavbhuti के परिचय के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं महाकवि भवभूति का परिचय। महाकवि भवभूति का परिचय, तो हम महाकवि भवभूति के परिचय को देख लेते हैं। एग्जाम में जो जो पूछता है, इनके पितामह का नाम था भट्ट गोपाल, पिता थे नीलकंठ, माता थी जातुकर्णी। भवभूति का मूल नाम ये बहुत पूछता है, इसको आप लोग रट लीजिएगा। भवभूति का मूल नाम था श्रीकंठ या भट्ट श्रीकंठ। इनके गुरु का नाम था ज्ञाननिधि और कुमारिल भट्ट। भवभूति का दार्शनिक नाम उदुम्बर उम्बिकाचार्य उम्बेक। ये पूछता है कि उदुम्बर या उम्बिकाचार्य या उम्बेक किसका दार्शनिक नाम है, तो ये भवभूति का दार्शनिक नाम है। इनका जन्मस्थान दक्षिण भारत में पदमपुर नगर। उपाधि क्या क्या थी? पद वाक्य प्रमाणज्ञ। इनकी उपाधि थी पद वाक्य प्रमाणज्ञ। इसमें पद का मतलब होता है व्याकरण, वाक्य का मतलब होता है मीमांसा और प्रमाण का मतलब होता है न्याय।
वश्यवाक, परिणत प्रज्ञ, शिखरणी कवि। तो इतना आपको याद करना है। पदवाक्य प्रमाणज्ञ, वश्यवाक्य, परिणत प्रज्ञ और शिखरणी कवि इनकी उपाधि है। वंश गोत्र काश्यप, जाति कृष्ण यजुर्वेद की तैत्तिरीय शाखा पाठी ब्राह्मण थे ये। आश्रयदाता कान्यकुब्ज नरेश यशोवर्मा के। समय था bhavbhuti का 650 ईस्वी से 750 ईस्वी के बीच, सातवीं शताब्दी का उत्तरार्ध। अब रचनाएं देख लेते हैं। मालती माधव ये प्रकरण ग्रंथ था, महावीर चरितम नाटक और उत्तराम चरितम नाटक। तो हमारे कोर्स में TGT के उत्तररामचरितम आपको पढ़ना भी है। bhavbhuti की रीति गौड़ी, उत्तर रामचरितम में गौड़ी और वैदर्भी का समन्वय है। bhavbhuti का प्रिय रस है करुण और bhavbhuti के प्रिय छंद है अनुष्टुप और शिखरणी। ये शिव के उपासक थे। उत्तर रामचरितम में bhavbhuti अपने आप को परिणत प्रज्ञ कहते हैं। तो परिणत प्रज्ञ जो उपाधि आई है उसका जिक्र उन्होंने उत्तर रामचरितम में किया है। महावीर चरितम में bhavbhuti अपने आप को वश्यवाक कहते हैं। bhavbhuti के नाटकों में अभिधावृत्ति मुख्य है। bhavbhuti की कृतियों में ओज गुण अधिक है। क्षेमेंद्र ने सुवृत्त तिलक में bhavbhuti के शिखरणी की प्रशंसा में उसे निर्गल तरंगिणी कहा है। तो ये भी पूछता है कि ये किसके लिए कहा गया है, तो ये आप याद कर लीजिए, निर्गल तरंगिणी bhavbhuti के लिए कहा गया है। भवभूते शिखरणी निर्गल तर, निर्गल तरंगिणी निर्गल तरंगिणी रुचिरा घन संदर्भे या मयूरीव नृत्यति, सुवृत्त तिलक में कहा गया है। bhavbhuti के तीनों नाटकों में विदूषक का सर्वथा अभाव है, ये याद रखिएगा। और अब हम महाकवि bhavbhuti विषयक प्रशस्तियों को देखते हैं। इसको याद करने की जरूरत नहीं है, इसको कई बार सुन लीजिए तो आपको ध्यान रहेगा। अगर एग्जाम में दे दिया तो आप आराम से bhavbhuti लगा सकते हैं। कवयः कालिसा, कवयः कालिदासाद्या भवभूतिर्महाकवि अज्ञात समालोचक। नाटके भवभू, नाटके भवभूतिर्वा वयम वा वयम वा, अज्ञात समालोचक का है। फिर है उत्तरे रामचरिते भवभूतिर्विशिष्यते विक्रमांक। फिर है कारुण्यम भवभूतिरेव तनुते अज्ञात। फिर है बभूव वाल्मीकि भव कविः पुरा तत प्रपेदे भुवि भर्तृमेण्ठताम स्थितः पुनर्योर्भवभूतिरेखया स वर्तते संप्रति राजशेखरः। राजशेखर बाल रामायण।
फिर है भवभूतेर्शिखिरिणी निर्गलत तरंगिणी रुचिरा घन संदर्भे या मयूरिव नृत्यति, क्षेमेंद्र सुवृत तिलक। भवभूते संबंधाद भूधर भूरेव भारती भाति एत एतत्कृत कारुण्ये किमन्यथा रोदिति ग्रावा, गोवर्धनाचार्य आर्या सप्तशती। स्पष्ट भावरसा चित्रैः पदन्यासे प्रवर्तिता नाटकेषु नटस्त्रिव भारती भवभूतिना, धनपाल तिलक मंजरी। फिर है सुकवि द्वि सुकवि द्वितयं मन्ये निखिले अपि महीतले भवभूति शुकश्चायं वाल्मीकि स्त्रतयो अनयो, भोज भोज प्रबंध में है। फिर है रत्नावली पूर्वकमन्य दास्तामसीम भोग्यस्य वचोमयस्य पयोधरस्येव हिमाद्रिजाया परम विभूषा भवभूतिरेव। जल्हड़ सूक्ति मुक्तावली। भवभूतिमनादृत्य निर्वाणमतिना मया मुरारी पद चिंतायामिद माधीयते मनः। जल्हड़ शुक्ति मुक्तावली। फिर है मान्यो जगत्याम भवभूतिरायाम मान्यो जगत्याम भवभूतिरार्याम सारस्वते वर्तमनि सार्थवाह वाचं पातका मित्रस्य दृष्ट्वा जनः कवीनां कवीनामनुपृष्टमेति उदय सुंदरी चंपू। फिर है भवभूति जलनिधि निर्गत काव्यामृत रसकणा इव स्फुरन्ति यस्य विशेषा अद्यापि विकटेषु कथा निविशेषु गौडवहो वाक्यपति राज। <clears throat> फिर है जडानामपि चैतन्यम भवभूतेरभूद्गिरा ग्रावाप्यरोदित पावर्त्याः हसतः स्म स्ता स्तनावपि अज्ञात। फिर है अंतर्मोदम कमपि भवभूतिर भवभूति वितुर एक मिनट भवभूतिर भवभूति वितिर्तनुते सुदुक्त कर्णामृत में है। अंतर्मोदम कमपि भवभूति वितर्तनुते सुदुक्ति कर्णामृत में है। फिर है भव्या यदि विभूतित्वं तात कामयसे तदा भवभूतिपदे चित्तमविलंबं निवेशय। अज्ञात। फिर है भवभूतेर्विक्षित्ति व्यभिचारमुचो गिरा गुम्फा विधिनापि दुर्निवारं तेषा खलु भावभूतत्वं विश्वेश्वर पांडे। फिर है भवभूते कवीन्द्रस्य वाणी काम दुधामता ब्रह्मानंद सहोदर्या या तनोति मुदम सदा कपिल देव द्विवेदी। फिर है सा अम्बा पुनातु भवभूति पवित्र मूर्ति भवभूति। फिर है भवभूतिर्नाम कवि निसर्ग सौहृदयेन सौहृदेन भरतेषु वर्तमानः मालती माधवस्य प्रस्तावना। फिर है कविर्वाक्पतिराज श्री भवभूत्यादि सेवितः जीतो ययौ यशोवर्मा तदगुण स्तुति वंदिताम कल्हण राजतरंगिणी। फिर अगला है तपस्वी काम गतो अवस्थामिति स्मराननाविव गिरिजाया स्तनौ वंदे भवभूति सीताननौ भवभूति का है। ठीक है, तो ये इतनी चीज़ें थी भवभूति का। एग्ज़ाम में इसमें से ही पूछता है, तो ये सारी चीज़ें आप रट लीजिएगा। तो अगर ग्रंथकार का परिचय में से प्रश्न बनेगा तो यहीं से बनेगा। फिर हम जो इनके ग्रंथ हैं, उत्तर रामचरितम हुए या और भी जितने भी ग्रंथकार हैं, तो बारी बारी सबका डिटेल पढ़ेंगे। मैटर बहुत ज़्यादा है, आप धीरे धीरे पढ़िए, अभी समय है और एक टाइम के बाद आपका पूरा सिलेबस जो है वो कवर हो जाएगा। आज की क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमः संस्कृताय, धन्यवाद।